आइए दोस्तों इस प्रॉब्लम के अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। Find the ratio in which the line segment joining the points minus three ten six minus eight is divided by one one minus one और सिक्स। देखिए क्या कहा गया है यहाँ पे कि हमें दोस्तों यहाँ पर हमें एक line segment दी हुई है। line segment क्या है? माइनस थ्री टेन और सिक्स माइनस एट। और ये किससे डिवाइड होती है? ये line segment किससे डिवाइड होती है? इस वाले पॉइंट से, इस वाले कोऑर्डिनेट से, माइनस वन और सिक्स। कैसे करेंगे इस टाइप की प्रॉब्लम को? और देखिए पूछा क्या है हमें यहाँ पे, हमें यहाँ पे रेशियो पूछी है, किस रेशियो में माइनस वन और सिक्स इस line segment को यहाँ पर कट करती है। कैसे करेंगे इस टाइप की प्रॉब्लम? सबसे पहले इस प्रॉब्लम को बनाने के लिए एक डायग्राम बना लेते हैं। डायग्राम किस तरह बनेगा देखिए, अगर आपकी line segment let suppose इस तरह से बन जाती है, ठीक है, यहाँ पर जो पॉइंट है उसका नाम ए दे दीजिए, यहाँ पर जो पॉइंट है उसका नाम बी दे दीजिए। ए के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? माइनस थ्री टेन, बी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? सिक्स और माइनस एट, ठीक है। और ये डिवाइड किससे होते हैं? ये डिवाइड होते हैं, लेट से यहाँ मैं कोई भी रैंडमली एक पॉइंट बना देता हूँ, माइनस वन और सिक्स, पी करके मैंने पॉइंट बना दिया। मुझे क्या करना है, मुझे इस ये जो लेंथ है ना ए पी, मुझे ए पी और पी बी इसका रेशियो यहाँ पर निकालना है, क्या रेशियो होने वाला है, ठीक है। कैसे करेंगे इस टाइप की प्रॉब्लम को, रेशियो निकालने की प्रॉब्लम को। देखिए यहाँ पर मैं आपको एक फंडामेंटल बता दूं किस तरह से ये प्रॉब्लम बनाया गया है। एक तरफ तो रेशियो है किसकी, line segment की रेशियो किस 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 तरीके से पी पॉइंट ने काटी है, प्लस दूसरा कोऑर्डिनेट्स हैं, ठीक है ना, किसके कोऑर्डिनेट्स हैं, line segment के, ए के और बी के, ठीक है। तीसरी तरफ क्या है कि जो पॉइंट पी है उसके उसके कोऑर्डिनेट कैसे डिफाइन होते हैं। दोस्तों कंसेप्ट समझिएगा, जब आपको कहीं भी रेशियो और कोऑर्डिनेट्स दिए हों तो सेक्शन फॉर्मूला से, सेक्शन फॉर्मूला से हम पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स यहाँ बना सकते हैं। बट ये पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स तो गिवन है, यहाँ पर भी ए की जो चीजें हैं वो गिवन है, तो ये क्या, इसका मतलब क्या है, ये दोनों चीजें गिवन है, कोऑर्डिनेट और सेक्शन फॉर्मूला के कोऑर्डिनेट्स, और रेशियो हमसे यहाँ पूछी जा रही है जो मैंने अभी आपको यहाँ लिख कर दिखाई थी, ठीक है। इस तरह से हम इस प्रॉब्लम को समझ सकते हैं। कैसे निकालेंगे रेशियो, सबसे पहले अंडरस्टैंड करते हैं, सेक्शन फॉर्मूला लेके चलते हैं और डायग्राम देखते हैं किस तरह से डिजाइन हो जाता है। देखिए दोस्तों ये मैंने डायग्राम बना लिया, सेक्शन फॉर्मूला लिख लेते हैं कैसा होता है। सेक्शन फॉर्मूला का कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। अब यहाँ पर सेक्शन फॉर्मूला के टर्म्स में इसके कोऑर्डिनेट बनाएंगे। मान लेते हैं ये एक्स वन वाई वन है, ये एक्स टू वाई टू है, ठीक है ना। और ये जो रेशियो है वो किस फॉर्म में है, ये देखिए, ये होगा, ये होगा आपका एम वन, ये होगा आपका एम टू, ठीक है। दो वेरिएबल के फॉर्म में हमने बना लिया, बट इजी करने के लिए मान लेते हैं अगर ये रेशियो वन है तो ये रेशियो के है, मतलब कि के एक हमने यहाँ पर क्या किया, कांस्टेंट मान लिया, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें वन रेशियो के निकालना होगा, ठीक है ना। मतलब कि इनडायरेक्टली हमें के की यहाँ वैल्यू आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी, ठीक है ना। लिख देते हैं यहाँ पे find The value of k, k की वैल्यू कैसे फाइंड होगी, जब हम इस सेक्शन फॉर्मूला में ये सारे कोऑर्डिनेट्स बैठा देंगे और m1 और m2 की जगह m1 की जगह रखेंगे 1 और m2 की जगह रखेंगे k। कैसे करेंगे देखिए, x कोऑर्डिनेट देखते हैं, x कोऑर्डिनेट क्या है पॉइंट P का, x coordinate of point P, ठीक है, वो हमने यहाँ बना लिया। कैसे करेंगे इसको देखिए, x कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस वन है, is equal to m one into x two, m one क्या है one into x two, x two क्या है six, plus of m two into x one, m two क्या है k plus of x one, x one क्या है माइनस थ्री, ठीक है, डिवाइडेड बाय वन प्लस के होगा, m one plus m two ये होगा। एक्स कोऑर्डिनेट देखिए, अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, minus one minus k equal to six minus of three k, ठीक है। अब ये देखिए कांस्टेंट एक तरफ ले, ये minus seven is equal to क्या आ रहा है, ये minus of two k, k equal to क्या आ रहा है सेवन बाई के इक्वल टू क्या आ रहा है सेवन बाई टू, ठीक है। अब यहाँ पर के की वैल्यू रख दीजिए, देखिए यहाँ पर अगर रखेंगे के की value one is to seven by two, ठीक है, तो ये किस तरह से रेशियो फॉर्म में कन्वर्ट होता है, इसकी रेशियो बनने वाली है, क्या करेंगे ये टू यहाँ आ जाएगा, सेवन यहाँ आ जाएगा, सो इस रेशियो में ये लाइनें बटी हुई हैं, ठीक है ना। कैसे किया मैंने, ये जो टू था ना ये यहाँ पर चला जाएगा, ये रेशियो का फंडामेंटल होता है कि जो भी डिनोमिनेटर है उसको हटाना पड़ेगा और रेशियो को हमें इस स्ट्रक्चर में, सिंगुलर स्ट्रक्चर में लेकर आना पड़ेगा। तो यही लिख देते हैं, यही इसका सॉल्यूशन होता है। सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे कि पॉइंट पी, पी की कोऑर्डिनेट लिखे one six divide line segment into two is to seven के रेशियो में, ये इसका सॉल्यूशन और आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से दोस्तों हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।